नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो रिपोर्ट में। और 2020 से 23 सेशन के जितने भी छात्र एवं छात्राएं अभी अपनी परीक्षा को लेकर के इंतज़ार कर रहे थे, उनको पता है कि 19 तारीख से जो है अभी फ़िलहाल जो डेट सामने निकल कर के आ रहा है कि पार्ट थ्री के परीक्षा को शुरू करवा दिया जाएगा। यहीं पे कई छात्र एवं छात्राओं ने ये सवाल खड़े किए कि सिर्फ दो से तीन महीनों के अंदर कोई भी सिलेबस कवर अप नहीं किया जा सकता है, और इस बात पे हम पूरी तरीके से आप सभी से सहमत हैं। तो आप सभी जितने भी छात्र एवं छात्राएं इस परीक्षा के लिए इंतज़ार कर रहे हैं, तो क्या आप सच में पूरी तरह से तैयार हैं? अगर तैयार है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जो येस लिखेंगे और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे। जैसा कि अभी रिपोर्ट जो है सामने निकल कर के आ रहा है कि 2020 से 23 part three exam, part three परीक्षा का जो प्रोग्राम बन चुका है। आज या कल तक जो एग्जामिनेशन प्रोग्राम जारी कर दिया जाएगा। परीक्षा 19 सितंबर से ही जो है शुरू होगी। तो जो परीक्षा 19 सितंबर से अगर शुरू हो रही है तो आपको इसके लिए जो है तैयारी जो है शुरू कर देना चाहिए। और आपको कम समय में कैसे तैयारी करना है, तो आपको सबसे पहले अपने सब्जेक्ट का Question Bank उठाना है और पिछले पाँच साल का क्वेश्चन देख लेना है। उसमें से जो क्वेश्चन सबसे ज़्यादा बार रिपीट हुआ है उसको वी वी आई मार्क कर लेना है। वो क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। उसके बाद जो है उसका आंसर से आपको Guess पेपर के अंदर ढूंढना है। तो ये दोनों चीज़ जो है आपको हमारे वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगा। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में जो लिंक पिन किया गया है वहां से जाकर के आप जो है हमारे वेबसाइट से Guess पेपर और Question Bank को परचेज कर सकते हैं। साथ ही साथ आप सभी जो है शॉप नाउ जो है कूपन कोड लगाएंगे। शॉप नाउ कूपन कोड लगाने के बाद आपको जो है डिस्काउंट भी मिलेगा। उसके बाद जो आप प्रोसीड टू पेमेंट पे जाएंगे अपना डिटेल्स भरते हुए, फिर आप जो है पेमेंट करेंगे और आपके ईमेल आईडी पे जो है आपका पीडीएफ फॉर्मेट में Guess पेपर Question Bank जो है पहुंच जाएगा। अगर इसके अलावा आपके पास कोई अतिरिक्त सवाल हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब चलिए बात करते हैं कि क्या 19 तारीख से परीक्षा सच में शुरू हो ही जाएगा और कितने पॉसिबिलिटीज़ हैं। तो उस पॉसिबिलिटीज़ को हम अभी आपको आगे के स्लाइड में दिखाने वाले हैं। और B.COM के जितने भी कॉर्पोरेट एडमिनिस्ट्रेटिव वाले स्टूडेंट हैं, बिजनेस इन्वायरमेंट वाले स्टूडेंट हैं, वो नीचे एक बार कमेंट करेंगे, क्योंकि आप सभी को आपका Guess पेपर नहीं मिला होगा, क्वेश्चंस नहीं मिला होगा। इसको लेकर के आपको जो है हमारे टेलीग्राम चैनल पे जो अपडेट मिल चुका है, इसलिए आप सभी भी जो है टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे छोटे बड़े जितने भी अपडेट्स हैं वो आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। अब चलिए हम जो है बिहार यूनिवर्सिटी के जो है छुट्टियों के पूरे सूची को देख लेते हैं। बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर बिहार विश्वविद्यालय मुजफ्फरपुर, इसमें जो है जितने छुट्टी मिलने वाले हैं उसको लेकर के जो है चर्चा किया गया है। पहले था कि के के पाठक ने बीच में अभी ऐसा किया था कि सारे छुट्टियों को रद्द कर दिया था, छठ पूजा वगैरह का भी छुट्टियों को उन्होंने ख़त्म कर दिया था। हालांकि वापस से वो जो बीच में नोटिस आया था उसको निरस्त करते हुए नीतीश सरकार ने जो है अभी जो पुरानी छुट्टियां थी उसे लागू कर दी, आप सभी को जैसा कि मालूम है। अब चलिए आपको दिखाते हैं कि अगले महीने और इस महीने कितनी छुट्टियां हैं। अभी देखिए 6 सितंबर की छुट्टी जो है आपके सामने जो है निकल गई। अभी 27वें पे आप देखिए विश्वकर्मा पूजा का एक छुट्टी 17 सितंबर को है, जिसमें कि रविवार पड़ रहा है, तो उससे कोई लेना देना अब है भी नहीं।
अनंत चतुर्दशी का जो एक अब है 28 सितंबर को एक छुट्टी उधर पड़ रहा है। फिर आप अक्टूबर के महीने में देखिएगा सिर्फ छुट्टियां ही छुट्टियां हैं। इस वजह से अब ये लग रहा है कि यूनिवर्सिटी जो है परीक्षा कार्यक्रम अगर तैयार कर चुकी है पार्ट थ्री का, तो परीक्षा भी 19 तारीख से वो शुरू करवा देगी। कारण ये है कि आगे आने वाले जितने भी मंथ्स है उसमें आप छुट्टियों को देख लीजिए। 2 अक्टूबर को छुट्टी है, 11 अक्टूबर को छुट्टी है, 15 अक्टूबर को छुट्टी है, 21 से 25 अक्टूबर तक छुट्टी है। ये छुट्टी आपको दुर्गा पूजा के लिए मिल रहा है। फिर जो है आप देखिएगा 12 से 21 नवंबर तक जो आप सभी को छुट्टी देखने को मिल रहा है, दीपावली का छुट्टी है, छठ पूजा का छुट्टी है। फिर उसके बाद देखिएगा 27 नवंबर को छुट्टी है, फिर 3 दिसंबर को छुट्टी है। तो कुछ इसी प्रकार से छुट्टियों का सिलसिला जो है सितंबर माह के बाद से शुरू हो जाएगा। इस वजह से बिहार विश्वविद्यालय चाह ये रही है कि 2020 से 23 सेशन वालों का पार्ट थ्री का परीक्षा सितंबर के महीने में ही पूरा करवा लिया जाए। उसके बाद जो प्रैक्टिकल का परीक्षा बचेगा उसे जो धीरे धीरे अपना टाइम टू टाइम लेते रहेंगे। तो अब इसी छुट्टियों के वजह से जो आप लोग का शेड्यूल पहले तैयार किया गया है, ऊपर से आदेश भी था कि जो भी लंबित परीक्षाएं हैं उसे सितंबर माह तक कंप्लीट करवा ले, तो वही देखते हुए आप लोग का परीक्षा कार्यक्रम बना लिया गया है। और इसके लिए जो है अब मैं कंफर्म हूँ, क्योंकि जब आप छुट्टियों पे नज़र डालेंगे तो उसके अकॉर्डिंगली आपके जो एग्जामिनेशंस है वो अगले महीने होने में थोड़ी कठिनाइयाँ हैं, क्योंकि छुट्टियों का सिलसिला जो अब शुरू होने वाला है। आपका क्या कहना है इसके ऊपर नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ClickToday आपको जो है हमेशा हेल्प करता रहेगा। और आप सभी अपने सब्जेक्ट का question bank, guess paper purchase करके पढ़ाई करना शुरू कर दीजिए। हल्के में मत लीजिए, क्योंकि एग्जामिनेशन जो है अब आपका शुरू हो सकता है। बाकी आज शाम तक या कल शाम तक जो आप लोग का फैसला हो जाएगा, क्योंकि आपको परीक्षा कार्यक्रम देखने को मिल जाएगा। और जो आप सभी का एडमिट कार्ड है वो परीक्षा कार्यक्रम जारी होने के बाद जो है कुछ ही दिनों बाद जारी किया जाएगा, कॉलेज के आईडी पे भेजा जाएगा, डाउनलोड करके कॉलेज प्रिंट करके आप सभी को स्टैंप मोहर लगा करके देना शुरू करेगी। परीक्षा शुरू होने से ठीक 3 से 4 दिन पहले एडमिट कार्ड आप सभी के कॉलेज के आईडी पे भेजा जाता है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही रिपोर्ट था। Question bank, guess paper purchase कीजिए ClickToday के वेबसाइट से शॉप नाउ कूपन कोड लगाते हुए।